नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूस में आपका स्वागत है आज है 11 जुन दिन मंगलवार आगे राज नितिजुरी दिन्भर की खबरों को विस्तार से जाने से पहले एक नजर सुख्यों पर डिले पलस अधिकारी समेथ कई लोगों ने वियाईपी का थामहाद बीजेपी को इस वज़े से चिराग की आईयाद सुसील मोदी ने कहा तैश्वी की क्रिपा से सीम की कुरसी पर बैठे है नितिजु प्रशान कसो ने बीजेपी और नितिज को लेकर कह दी ये बाद सक्षक को संबोधित करने लोजपा के राष्ट्री अध्यक चराग पासवान नवादा पहुंचे इस दोरान उन्होंने एलान किया कि वो अपनी पार्टी उमिद्वार को नवादा के सीट पर भी उतारेंगे इस बाद का एलान करते ही उन्होंने पसुपती पारज की पार्टी रालोजपा के सांसद चंदन सिंग पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि पछली बार उनसे टिकर देने में भूल हो गई लेकिन इस बार सीट से लोकल काणिडेट को टिकेट दिया जाएगा मालम हो कि राम दिल्ले पुलिस अधिकारी समेथ कई लोगों ने वी आईपी का थामा हाथ इनके साथ कई लोग अब पार्टी के साथ चलने के लिए तयार है इन सभी का हम पार्टी में स्वागत करते हैं बिहार विधान मंडल में हंगामे के बीज तेश्वी से विपक्षी होने की इस्तिफ़े की मांग बिहार का विधान मंडल का मौनसून सत्र शुरू हो चुका है बता दे कि हसातर 14 जुलाई तक चलने वाला है विपक्षी दल भाजपानी बिहार सरकार के कारे पनाली और तेश्वी के स्तिफ़े को मुद्दा बना कर जोड़दार हंगामा कर नारे वाजी की मही नेता प्रतिपक्ष ने पार्टी की बातों को सामनी रखते वे नितीश कुमार से सवाल किया कि भर्षचार पर जीरो टॉलरेंस की उनकी नीती का क्या होगा आगे नोंने कहा कि लोगतंत्र के मंदर विधान सबा के सदर अगर कोई चार्ज सीट भर्षचारी आकर बैठे और सदर्श्यों की मांग पर सरकार चुप रहे तो भर्षचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीती कहा गई आगे नोंने कहा कि मुख्यमंत्री को बताना के लिए चोटे चोटे दलों के साथ मिला रही अभी हाल में जीता ना मांची भी महागडवंधन से अलग होकर बीजेपी का हाथ पकर एंडिये में शामिल हो चुके हैं चराग पासवान भी बीजेपी के साथ जाने का इसारा दे चुके हैं रामलास पासवान के विरासत के बटवारे में पार्टी दो गुटों में बेटे चिराग और भाई पसुपती पारस के बीच बढ़ गई पसुपती पारस तो केंद सरकार में मंत्री भी है पर सवाल यह है कि जब पसुपती पारस पहले से ही बीजेपी के साथ है बावजूद इसके बीज़पी को चराग पास्वान की क्याद जरूरत है दरसल बिहार में राजनतिक पार्टियां जाती को अक्सर मुद्धा बनाती रहती है रामलास पास्वान के समर्थन में हमिशा सही पास्वान वोटर्स रहें उनके जाने के बाद कहीं न कहीं पास्वान वोटर्स उनके बेटे-चिराग पास्वान में ही रामलास पास्वान की विरास्थ को देखते हैं। आगे जीतना माजी ने आरूप लगाते वे यह भी कहा कि नितीश कुमार राज़गीर जाते हैं तब तब नितीश कुमार गुल खिलाते रहे हैं आजकल तो नितीश राज़गीर भी जादा जाड़े हैं सुसील मोदी ने कहा तेश्वी की कृपा से सीयम की कुर्सी पर बैठे हैं नितीश लैनफोर्ट जॉब मामरे में सीबियाई ने तेश्वी यादब पर जब से चारसी दायर की है तब से सियासी हंगामा देखा जा रहा बिहार विधान मंडल में सत्र के शुरू होते ही या मुद्दा गर्माया और सत्र की काड़ेवाही अस्तगत कर दी गई अब इस मुद्दे को लेकर सुसील मोदी ने भी नितीश कुमार पर हमला बोला है उन्होंने कहा है कि तेश्वी की कृपा से नितीश मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हैं बीजेपी में वापसी के नितीश के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं इसलिए सियाम नितीश चाहकर भी तेश्वी के खिलाफ आक्सन नहीं ले सकते सक्षक अभ्यर्थियों को लेकर बीहार सरकार ने कही ये बास नितीश के लवकुस बोट बैंक पर बीजेपी पहुंचाएगी चोट। नितीश के लिए को मजबूत बनाने के लिए हर संभव कोशिश करेंगे आगे रहन बताया कि नितीश कुमार और लालू प्रशाद की जोड़ी से बिहार की जनता उप चुकी है। पहले तो वो आपस महीं तैक कर ले कि हम किसकी बी टीम है आप बताये हम अपना घर पड़िवा छोड़कर सुकसद्धा। ऐसो आराम छोड़कर नौ महीने से गाउं गाउं पैदल चल रहे हैं किसी की बी टीम के लिए नहीं। सक्चक नेताओं को नजरवन करने को लेकर विजया चौधरी ने दिया यह जवाब। अब आज को दबाने की कोशिच की जा रही है वही भाजपर प्रदीश रध्यक्ष समराथ चौधी दोरा कहा गया कि मक्यमंत्री जब सक्षा के इसू पर समिक्षा की बात कह रहे हैं तो हाउस अरिस्ट क्यों कर रहे हैं आप लोग गुंडा गरदी कर रहे हैं इसके जवाब म लेकर मुकेश सहनी के तरफ से बड़ा बयान सामने आया है दरसल मुकेश सहनी ने बीजेपी पर तीखा प्रहार करते वे कहा कि बीजेपी को खुद के गिरेबान में जाकना चाहिए उनके पास बिहार से लेकर दीश भर में कई ऐसे लोग है जिस पर कई तरह के मुकदमे है वही आगे नोंने कहा कि कल तक जब आप विपक्ष में रहते हैं या दूसरी पार्टी में रहते है तो सब गलत है और जब उनकी पार्टी यानी बीजेपी में आते हैं तो सब वासिंग मशीन में धुल जाते हैं राज़त विधायक ने कहा लालू यादव किनेतित में देश की दिसा होगी तै बिहार विधान मंडल के मौनसून सतर में आई राज़त विधायक भाई विरंदर ने बीजेपी पर जोरदार हमला किया है उन्होंने कहा है कि महागरबंधन की एकता को देखते वे बीजेपी बॉकलाहट पे है भाज़पा पूरी तरह से बेचैन है उनकी नेता क्या बोलते हैं और क्या करते हैं देश की जंता वखुबी देख और समझ रही है बीजेपी की नेता बेचैनी में अनापसना बयान दे आगे उन्होंने कहा कि बिहार ही वो धर्ठी है जहां देश की दिसा तै होती है बिहार में 1942 में गांधीजी के रितित में अंग्रेजो भारत छोड़ो का नाराथ दिया गया था यही बिहार है जहां cuộc مेंcus चैत्र अनेटा प्रधान मंतरी का चहरा कौन होगा औस बात की प्रियंका पाटी की सर्वमाने नेता है, प्रियंका की प्रसदी कस्मीर से करन्या कुमाली तक है, मोधी के सामने प्रियंका को मजबूत विपक्षी उमेद्वार के रूप में पेश करना चाहिए, रितीश अखलेस, ममतावनर्ची, सरतवार, स्टालिन, अपने अपने राजे से बाहर चनाओ के लिए नहीं गया, मिरा मानना है कि भाजपाई खिलाप गांधी परिवार से बड़ा विकल्प कोई नहीं वाई दीपक तिलग जो भियायोजग करता ट्रस्ट के अध्यक्षेहन होने बताया कि लोकमाने तिलग की 103 वी पुनेतिती पर 1 अगस्त को तिलग समारक मंदे ट्रस्ट प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी को लोकमाने तिलग राश्रिय पुरुसकार से समारत करेगा विपक्षी एक्ता के दूसरे बैठक में सोनिया गांधी भी हो सकती है शामिल विहार के मोख्य मंतरे रनेतिश कुमार विपक्षी एक्ता की पहली बैठक पतना में हो चुकी है अब इसकी दूसरी बैठक बैठक में होने वाली है अब इस बैठक में सोनिया गांधी के शाम जब बता हैं आज के लिए थैनेवाद